विजय एक छोटे से गांव में रहता था, जहां अंधेरे के बाद लोग जल्दी से अपने घरों में लौट आते थे। गांव के पास एक पुराना खंडहर था, जिसके बारे में कहा जाता था कि वहां रात को अजीब घटनाएं होती हैं। विजय को कभी इन बातों पर यकीन नहीं था, इसलिए एक रात उसने सोचा कि क्यों न खंडहर में जाकर सच्चाई का पता लगाया जाए। वह आधी रात को चुपके से घर से निकला और खंडहर की ओर चल पड़ा। रास्ते में हवाएं तेज हो गईं और अचानक उसे ऐसा लगा जैसे कोई उसके पीछे पीछे चल रहा हो। उसने पीछे मुड़कर देखा, लेकिन वहां कोई नहीं था। विजय ने इसे अपना भ्रम मान लिया और आगे बढ़ता रहा। जैसे ही वह खंडहर के अंदर पहुंचा, उसे एक अजीब सी ठंड महसूस हुई। अचानक खंडहर की दीवार पर एक परछाई दिखाई दी। वह परछाई एक आदमी की थी, लेकिन उसके चेहरे का कोई निशान नहीं था। विजय का दिल तेजी से धड़कने लगा और वह डर से कांप उठा। उसने भागने की कोशिश की, लेकिन उसके पैर जैसे जड़ हो गए हों। उस परछाई ने धीरे धीरे विजय की ओर बढ़ना शुरू किया। तभी अचानक खंडहर में जोर से हंसी की आवाज गूंजने लगी। विजय ने घबराकर अपनी आंखें बंद कर लीं। जब उसने हिम्मत करके अपनी आंखें खोलीं तो वह परछाई गायब हो चुकी थी, लेकिन उस जगह पर एक पुरानी चिट्ठी पड़ी थी। चिट्ठी में लिखा था, जो भी इस खंडहर में आता है वह कभी वापस नहीं लौटता। विजय ने बिना देरी किए वहां से भागने की कोशिश की, लेकिन अब खंडहर का दरवाजा अपने आप बंद हो चुका था। विजय की चीखें खंडहर के भीतर गूंजने लगीं, लेकिन बाहर कोई नहीं सुन रहा था। वह रात विजय के जीवन की आखिरी रात थी। उसके बाद विजय के साथ क्या हुआ कोई नहीं जानता था।